गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं शिवानी स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ias point में। और आई होप आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और आप सभी की स्टडी भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि लाइकेन क्या होता है, सहजीवी संबंध क्या होता है। जो हमारे फर्स्ट चैप्टर से रिलेटेड जो हमारे टॉपिक थे वो सारे क्लियर हो चुके हैं। आई होप आप सभी लोगों का भी फर्स्ट लेसन कंप्लीट हो चुका है। आज हम क्लास सेवन्थ के चैप्टर नंबर टू के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जो हमारे चैप्टर का नेम है वो है प्राणियों में पोषण। जो हमारा फर्स्ट लेसन था वो था पौधों में पोषण की प्रक्रिया कैसे होती है, क्या-क्या उसमें प्रक्रियाएं होती हैं, और आज हम बात करेंगे प्राणियों में पोषण कैसे होता है। पहले हम ये जान लेते हैं इस चैप्टर में बताया क्या-क्या जाने वाला है। इस चैप्टर में आपको किसी भी तरह से जो प्राणियों में पोषण होता है उसकी प्रक्रिया किस तरीके से संपन्न करी जाती है, इससे रिलेटेड आपको सारे टॉपिक के बारे में इस चैप्टर में आपको बताया गया है। तो गाइस अब हम ये जान लेते हैं, ये जो हमारा हेडिंग है प्राणियों में पोषण, आखिर इस पोषण शब्द का मतलब क्या होता है। तो गाइस पोषण क्या होता है ये हम जान लेते हैं। पोषण तत्वों का हमारे भोजन द्वारा क्या होता है, भोजन द्वारा आहार के रूप में ग्रहण करना, जिससे हमारी बॉडी की वृद्धि और विकास में हेल्प मिलती है, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम पोषण कहते हैं। ये आपको यहाँ पे समझ लेना है अच्छे से। पोषण ग्रहण करना और शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाना, जिसे हमारे शरीर को क्या मिलता है, जिससे हमारे शरीर की वृद्धि होती है, विकास होता है, इस पूरी प्रक्रिया को हम पोषण कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, इस पूरी प्रक्रिया को हम पोषण कहते हैं। पोषण तत्व क्या होते हैं ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। जो पोषण तत्व होते हैं ना वो होते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा। ये आपको समझ लेना है अच्छे से। अब हम बात करें पूर्वजीवी पोषण के बारे में। तो पूर्वजीवी पोषण है क्या? यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो काफ़ी जटिल होती है। ये किन प्राणियों में संपन्न होती है? तो गाइस ये होती है आपके शाकाहारी में, मांसाहारी में, और जो सभी जीवधारी होते हैं जो केंचुओं को खाते हैं, जैसे बाज होते हैं। ये एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें भोजन के अंतर्ग्रहण से लेकर जो आपका परिसंकरण होता है तो उसको पूरी प्रक्रिया को ये संपन्न करते हैं, जिससे हमने जाना कि अंतर्ग्रहण पाचन, ठीक है, पाचन देन अवशोषण होता है, और फिर उसका पूरी तरीके से पांच प्रक्रिया इसकी हम पूरी करते हैं, जिसके बारे में इस चैप्टर में आपको अच्छे से बताया जाएगा।
अब हम यहाँ पे बात करें पाचन के बारे में कि ये पाचन क्या होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पाचन, ठीक है। तो ये पाचन होता क्या है इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। <coughs> सॉरी गाइस, भोजन एक जटिल पदार्थ होते हैं। जटिल पदार्थ तोड़कर सरलीकृत में पाचन की प्रक्रिया में होती है। जब भी हम भोजन को मुख गुहा के अंदर लेते हैं उस समय ये भोजन जटिल फॉर्म में होता है। पाचन के जो टाइम्स होते हैं ना, तो विघटन वो होते जाते हैं। इस प्रक्रिया को हम पाचन कहते हैं। पाचन की प्रक्रिया हम इसे बोलते हैं। ये आपको यहाँ पे समझ लेना है, जहाँ पे विघटन की प्रक्रिया संपन्न होती है। कहने का मतलब होता है कि तब आप मुख गुहिका में आपके भोजन जाता है, उसके बाद वो छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, पाचन की प्रक्रिया में ये आपका पाचन की जो प्रक्रिया होती है ये आपकी यहाँ पे संपन्न होती है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे मानव में पाचन, ठीक है। तो मानव में पाचन की जो प्रक्रिया है वो कैसे होती है, कैसे वो संपन्न होती है। मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया संपन्न होती है, उसके लिए विभिन्न भाग काम करते हैं। यही नहीं है कि एक ही भाग है कि आपने खाना खाया देन उसका पाचन हो गया, तो ऐसा नहीं होता है। काफ़ी सारे जो काफ़ी सारे इसके नेम हैं, आप इसके अलग-अलग नामों के नाम से आप इसे जानेंगे। जैसे मुख गुहिका होता है आपका, ग्रास नली होता है जिसको हम ग्रसिका भी कहते हैं, आमाशय होता है, छोटी आंत होता है, ठीक है, क्षुद्रांत्र जिसे हम बोलते हैं, बृहदांत्र जिसे हम बोलते हैं उसको हम बड़ी आंत बोलते हैं, और मल द्वार होता है तो गुर्द अथवा हम इसको गुर्दा भी बोलते हैं। तो ये आपको यहाँ पे समझ लेना है। पाचन में जितने भी कार्बनिक पदार्थ होते हैं ना, कार्बनिक पदार्थों को तोड़कर सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ना ही पाचन की क्रिया होती है। क्या होती है गाइस, आप फिर से ध्यान देंगे, पाचन में जितने भी कार्बनिक पदार्थ होते हैं, कार्बनिक पदार्थों को तोड़कर सरल कार्बनिक पदार्थों में <coughs> तोड़ना ही पाचन की प्रक्रिया कहलाती है। जब भी हम लोग किसी पदार्थ को ग्रहण करते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट को हमने ग्रहण करते हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट को हमने ग्रहण किया, वो हमारे शरीर में शर्करा शुगर के रूप में टूट जाती है। ये क्या होता है कि एक नली होती है, ठीक है, आप यहाँ पे देखेंगे ये नली है जो मुख गुहिका आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। तो मुख गुहिका में पहले आपका भोजन जाता है मुख गुहिका में, फिर लाल ग्रंथि, फिर ठीक है वो अमाशय में जाता है, फिर अग्नाशय में जाता है, फिर आप धीरे धीरे आप देखेंगे यहाँ पे नली तो एक ही है लेकिन वो धीरे उसका अलग अलग नाम यहाँ पे रख दिए गए हैं कि वो अग्नाशय में जाता है, वो एक ही नली से भोजन आता है, लेकिन ये आपको यहाँ पे समझ लेना है।
ये नली ही पूरा पाचन करने में हमारी सहायता करती है। ये जो नली है ये पाचन करने में हमारी काफ़ी सहायता करती है। ये पूरी नली एक ही है और ये जो अलग-अलग जगह पर जो अलग-अलग नाम है ना, जिससे आप परिचित हो रहे हैं, वो सिंपल सी बात है कि उनके जो काम होंगे ना गाइस वो भी अलग-अलग ही होंगे। ऐसा नहीं है कि मुख गुहिका का काम खाना पचाना है या फिर अग्ना आमाशय का काम क्या है, तो सबके जो काम है वो नाम के अकॉर्डिंग उनके काम भी अलग-अलग होंगे। जैसे कि मेरा नाम शिवानी है और किसी अदर पर्सन का पर्सन का नाम कुछ और है, तो क्या हुआ कि हम दोनों पर्सन अलग-अलग हैं, तो नाम भी हम दोनों का अलग है और हम दोनों के काम भी अलग होंगे, हम दोनों की थिंकिंग भी अलग होगी। इसी तरीके से इन लोगों के नाम भी अलग हैं, इनका काम भी अलग-अलग होगा। ठीक है, अब ये क्या काम करते हैं इसके बारे में हम थोड़ा डीपली जानने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट आपने देखा है यहाँ पे मुख गुहिका। ठीक है, मुख गुहिका क्या होता है? मुख गुहिका का मतलब होता है मुख द्वार। इसके द्वारा हम भोजन को ग्रहण करते हैं। इसको हम क्या कहते हैं गाइस? इसको हम मुख गुहिका कहते हैं। ठीक है, अब हमारा जो पॉइंट आया यहाँ पे आया ग्रास नली। तो ग्रास नली क्या होता है? मुख गुहिका के बाद एक नली होती है जिसमें से भोजन हमारे आमाशय में आता है। आमाशय को क्या होता है गाइस? आमाशय को मुख गुहिका के बीच में जो नली है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम ग्रास नली कहते हैं। अब हम बात करें यहाँ पे थर्ड कि आमाशय क्या होता है। आमाशय क्या होता है गाइस? तो आमाशय भी ग्रास नली का ही एक भाग है जहां पर भोजन आकर तीन से चार घंटे रहता है। कितने घंटे रहता है? तीन से चार घंटे आकर भोजन आमाशय में रहता है, जहां पर कई पाचक रस की सहायता से भोजन का पचना शुरू हो जाता है। भोजन का जो पाचन क्रिया हो जाती है, पाचन क्रिया जो होती है भोजन की, वो शुरू हो जाती है। ये आपको यहाँ पे समझ लेना है। अब हम यहाँ पे बात करें क्षुद्रांत्र की, मतलब छोटी आंत के बारे में, जो हल्के पिंक कलर के होते हैं। कैसे होते हैं गाइस? जो हल्के पिंक कलर के होते हैं, जैसे कि आप सभी लोग यहाँ पे, पे भी देख पा रहे हैं। ठीक है, ये जो ना इसे क्या बोलते हैं, छोटी आंत होती है, ये क्षुद्रांत होते हैं जो हल्के पिंक कलर के होते हैं क्षुद्रांत। यहाँ पर भोजन का पूरी तरीके से पाचन हो जाता है और अवशोषण भी हो जाता है। ये आपको यहाँ पे समझ लेना है।
अब हम बात करें नंबर फाइव के बारे में, बृहदांत बड़ी आंत के बारे में। बड़ी आंत गाइस वह जगह होती है जहाँ पर पदार्थ आकर जमा होने लगते हैं और लास्ट में पानी और नमक का जो बचा हुआ, जो पानी और जो नमक होता है ना गाइस, जो बचा हुआ होता है तो उनका अवशोषण अवशोषण किया जाता है। अवशोषण करने के बाद जो हमारे शरीर में बेकार पदार्थ रह जाते हैं तो मलाशय और गुदाशय से वो बाहर निकाल दिए जाते हैं। ये आपको यहाँ पे समझना है, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे भी देख पा रहे हैं। तो गाइज आपको एक एक पॉइंट काफ़ी अच्छे से समझना है। अगर आपका कोई भी डाउट रह जाए तो आप उसको क्लियर कर लेना, ठीक है, लेकिन मन में कोई आप अपने डाउट मत रखना। और आज जो हमने यहाँ पे गाइज डिस्कस किया है, आज हमने डिस्कस किया कि मुख गुहिका क्या होती है, ग्रास नली क्या होती है, आमाशय क्या होता है, छोटी आंत क्या होती है, बृहदांत क्या होता है, मतलब बड़ी आंत क्या होती है, मनुष्य में जो पाचन की क्रिया होती है वो कैसे होती है, ये आपको यहाँ पे समझना है। पोषण के तत्व कौन-कौन से होते हैं और पूर्णजीवी पोषण क्या होता है और पोषण क्या होता है, ये सारे हमने पॉइंट वाइज काफ़ी अच्छे से क्लियर किए। आई होप आप सभी लोगों के भी अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे। अगर आप लोगों का कोई भी पॉइंट रह गया है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें एंड मैं आप लोगों का आंसर दे दूंगी, ठीक है। एंड गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Thank you so much guys, bye bye.